इतिहास की दिलचस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें live history india.
Punjab में अमृतसर आज एक प्रमुख तीर्थ स्थल है। सिखों के सबसे पवित्र स्थलों में से एक स्वर्ण मंदिर में रोजाना हजारों लोग मत्था टेकने आते हैं। लेकिन अमृतसर में एक और ऐतिहासिक स्थल है, जलियांवाला बाग, जहां बड़ी तादाद में लोग मारे गए थे। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की ये सबसे जघन्य घटनाओं में से एक है। सौ साल पहले एक अंग्रेज अफसर ने जलियांवाला बाग में जमा लोगों पर गोली चलाने का आदेश दिया था, लेकिन आज भी इस घटना से जुड़ी भयानक सच्चाइयां सामने आ रही हैं। हमें आज भी नहीं पता कि तेरह अप्रैल सन उन्नीस सौ उन्नीस को क्या कुछ हुआ था, लेकिन हाँ, इतना पता है कि अमृतसर में इस घटना से पहले से ही एक तरह की बेचैनी फैली हुई थी। दरअसल सन उन्नीस सौ उन्नीस में अमृतसर शहर में अंग्रेजों के खिलाफ रोष पैदा हो रहा था। उसकी एक वजह ये थी कि प्रथम विश्व युद्ध में Punjab से कई युवक अंग्रेज सेना में शामिल हुए थे, जिन्होंने युद्ध में अपनी जानें गंवा दी थीं। हालात तब और बदतर हुए जब मार्च सन उन्नीस सौ उन्नीस में दिल्ली में इंपीरियल लेजिस्लेटिव असेंबली ने रॉलेट कानून लागू कर दिया। इस कानून के तहत कोई भी भारतीय अपने ऊपर लगे आरोपों के खिलाफ ना तो अपील कर सकता था और ना ही कोई स्थानीय वकील की सेवाएं ले सकता था। इन तमाम घटनाओं की वजह से अमृतसर अंग्रेजों के खिलाफ गतिविधियों का केंद्र बन रहा था। अमृतसर के इतिहासकार सुरेंद्र कोचर ने जलियांवाला बाग़ कांड पर बहुत लंबे समय तक शोध किया है। उन्होंने इस दौरान कई दुर्लभ फोटो जमा किए हैं और चश्मदीद गवाहों से बात की। उन्होंने हमें बताया कि उस दिन जलियांवाला बाग में क्या हुआ था।
तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस रविवार का दिन था और इस दिन को देखें कि सब आम दिनों जैसा दिन था। स्टार्टिंग में जब सुबह जब सूरज उदय उदय हुआ होगा तो शायद किसी ने कल्पना नहीं की होगी कि शाम को अस्त होने से पहले एक नया इतिहास रचा जाएगा अमृतसर में। अमृतसर की धरती अपने ही सपूतों के खून से लाल हो चुकी होगी, पर एक दुखद जो इतिहास था ये रचा जाना तय हो चुका था। पर जो एक मेन सवाल था जो पिछले सौ सालों में ना पूछा गया ना इसके ऊपर काम किया गया, वो ये था कि ये जो नरसंहार हुआ जलियांवाला बाग़ में, इतने सारे लोग मारे गए, इतने सारे लोग जख्मी हुए, क्या ये नरसंहार टाला जा सकता था या इसके पीछे क्या कारण थे? दरअसल उन दिनों के हालात पे एक नज़र डालें तो रोलट एक्ट जो लागू हो चुका था, एक दमनकारी कानून, जिसके चलते लोगों से अपील, दलील और वकील की जो उनका हक था वो छीन लिया गया था। अमृतसर की खास तौर पर बात करें तो जो अमृतसर के प्रोमिनेंट लीडर थे कांग्रेस के, डॉक्टर सत्यपाल सरपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू, पाँच अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस को इनके ऊपर पाबंदी लगा दी गई थी कि ये किसी जलसे में नहीं जा सकेंगे, ये किसी मीटिंग में हिस्सा नहीं ले सकेंगे और नज़रबंद कर दिया गया था। अब इन दोनों लीडर के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि ये दोनों लीडर ऐसी शख्सियत थी जो अमृतसर में, जो जहाँ पर मुसलमानों और जो हिंदू कम्युनिटी के लोग थे, जिनको अंग्रेज हुकूमत अपनी तरफ से दोनों को दो हिस्सों में बांट चुकी थी। सारी दुनिया जानती है फूट डालो डालो राज करो की नीति अंग्रेज सरकार की थी और अंग्रेज सरकार तब तक समझ रही थी कि वो उसमें पूरी तरह कामयाब हो चुके हैं। पर इन दोनों लीडर की वजह से अमृतसर में हिंदू मुस्लिम दोबारा एक मंच पर इकट्ठा हो रहे थे, दोबारा एक साथ आवाज़ में जो देश की आज़ादी के लिए नारे लग रहे थे, अंग्रेजी हुकूमत के जो तानाशाही रवैया था उसके विरुद्ध नारेबाजी हो रही थी, उनके विरुद्ध संघर्ष हो रहा था।
डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल दोनों नेताओं का मानना था कि हिंदू मुस्लिम एकता ही अंग्रेज सरकार के सामने परेशानियां पैदा कर सकती है। अंग्रेजों के खिलाफ दोनों समुदायों की एकजुटता दिखाने के लिए नौ अप्रैल सन उन्नीस सौ उन्नीस को रामनवमी का दिन चुना गया। लेकिन रामनवमी के दिन हुए जुलूस की वजह से उसके अगले दिन यानी दस अप्रैल को विरोध तीव्र हो गया, जिसमें कई लोग मारे भी गए।
रामनवमी हिंदुओं का एक बहुत बड़ा एक फेस्टिवल, एक बहुत बड़ा त्यौहार है उनका, वो शुरू से हिंदू उसको मनाते रहे हैं। पर उन्नीस सौ उन्नीस में अलग हुआ। इन दोनों लीडर की वजह से जो लोगों में एक नई जागृति लाई गई थी, एक अंग्रेजों को जो संदेश देना था कि वो फूट डालो राज करो की नीति में बिल्कुल कामयाब नहीं हुए हैं, उसके लिए जो रामनवमी का दिन था, क्योंकि ये दोनों जा नहीं सकते थे सत, किसी भी सम्मेलन में, वो जो महात्मा गांधी ने सत्याग्रह सभा बनाई थी उसके जो सेक्रेटरी थे डॉक्टर हाफिज मोहम्मद बशीर, उनकी ये ड्यूटी लगाई गई कि वो रामनवमी के जुलूस को इस ढंग से प्रेजेंट करें कि अंग्रेजों को इसका एहसास हो जाए कि कहीं पर भी हिंदू मुस्लिम एक दूसरे से अलग नहीं हुए हैं। और देखिए, रामनवमी का जुलूस पहली बार था इतिहास में कि राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया गया। तो एक बहुत बड़ा जुलूस, तकरीबन कहीं तो पूरा शहर ही सड़कों पर उतरा हुआ था। लोगों के हाथों में जो उन्होंने जो तख्तियां पकड़ी हुई थी, वहाँ पर कहीं पर भी रामचंद्र की जय नहीं था, जैसे कि आमतौर पर हमेशा होता रहा है।
उन तख्तियों पर लिखा था गांधी महाराज की जय, डॉक्टर सत्यपाल की जय, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू की जय और हिंदू मुस्लिम एकता जिंदाबाद। ये जो बहुत बड़ा विशाल जुलूस है, कटरा आलू वाली के अंदर जलेबी वाला चौक है जो काफ़ी फेमस है आज। पहले इलाहाबाद बैंक चौक के नाम से वो जाना जाता था। वहाँ पर महाशा रतन चंद जो एक प्रोमिनेंट लीडर थे हमारे यहाँ के, उन्होंने शबील लगाई हुई थी। जो जुलूस था वहाँ से अलग नज़ारा था उस वक्त। मुसलमान अपने हाथों से हिंदुओं को वो शबीलें पिला रहे थे, हिंदू मुसलमानों के माथे पर टीके लगा रहे थे। जहाँ पर मैं शबील के बारे में भी बताना चाहूँगा कि शबील ठंडे जल को एक जो पीने वाला जल होता है हम पिलाते हैं, जो हिंदू मुसलमान सिख और समस्त पंजाबियों में जो एक प्रथा है जो पानी पिलाने की। और जैसे मैंने बताया कि इलाहाबाद बैंक से चलता हुआ जो जो जुलूस था जो हाल गेट के अंदर खैरुद्दीन की मस्जिद पर पहुंचा। वहाँ पर जो इमाम गुलाम जिलानी साहब हैं वो वहाँ पर शबील का उन्होंने भी इंतजाम किया गया था। वहाँ पर मुस्लिम जो भाईचारे के लोग हैं वो हिंदू भाइयों के सर के ऊपर अपनी टोपी रख रहे थे और हिंदू उनके माथे पर केसरी तिलक लगा रहे थे। ऐसा नज़ारा शायद पिछले सौ साल या उससे पहले कभी कभी देखने को नहीं मिला। और ये एक हड़बड़ाहट का कारण भी बन गया अंग्रेज़ों के लिए। अंग्रेज सरकार समझ चुकी थी कि वो उनकी जो पॉलिसी थी फूट डालो और राज करो की नीति थी जो उनकी चल रही थी, उसमें वो कहीं पर भी कामयाब नहीं हुए हैं। तो इस जो शबील का सारा जो मंजर था, जो रामनवमी का जुलूस का जो भी नज़ारा था, इसकी रिपोर्ट उसी दिन दोपहर को लाहौर भेज दी गई। जैसे ही ये रिपोर्ट लाहौर में पहुंची, उसी वक्त जो अमृतसर के डिप्टी कमिश्नर माइल्स अरविंद थे, उनको जो मैसेज वहाँ से जारी हुआ कि दोनों लीडर को इमीडिएटली अरेस्ट करके किसी दूसरे शहर में भेज दिया जाए। अगले दिन दस अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को सुबह डिप्टी कमिश्नर ने इन दोनों लीडर को, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सरपाल को अपनी कोठी पर बुलाया और उन्हें वहां से नज़रबंद करके एक ब, एक बंद गाड़ी में कांगड़ा के जोल कैंप में भेज दिया गया। अब इधर अमृतसर के लोग जो समझ रहे थे कि दोनों लीडर को शायद मार दिया गया है, उन्हें जहाँ जेल में डाल दिया गया है, जहाँ उनके साथ क्या हुआ किसी को कुछ नहीं पता था। तो सुबह के टाइम एक जुलूस की शक्ल में, छोटा सा जुलूस था, बड़े अमन ढंग से एक मेमोरेंडम देने के लिए, एक मांग पत्र देने के लिए डी सी को निकला। उनकी एक ही उस वक्त थी कि जो हमारे जो दोनों लीडर अरेस्ट किया गया या इनके साथ क्या किया गया, जल्दी इन्हें रिहा किया जाए और लोगों के इसके बारे में जानकारी दी जाए। जब ये जुलूस अमृतसर में हाल ब्रिज के नाम से एक पौड़ियों वाला पुल हुआ करता था, अभी कुछ साल पहले उसे हटाना पड़ा। जब ये जुलूस पौड़ियों वाले पुल के ऊपर पहुंचा तो नीचे से अंग्रेजी पुलिस ने बिना उन्हें वार्निंग दिए वो गोली चला दी और सात या आठ लोग मौके पर मारे गए। उन लाशों को लेकर जो जुलूस था वो खैरुद्दीन की मस्जिद में पहुंचा। मरने वालों में हिंदू और मुस्लिम दोनों शामिल थे।
दोनों की डेड बॉडी को वहां पर नहा नहाकर उनके स्नान कराकर उन्हें तैयार किया गया। अब अमृतसर के लोगों के लिए तीन बातें बन गई थी। एक तो उनके लीडर कहाँ पर है दोनों, एक साथ में एक उनको जो रोल एक्ट का विरोध चल रहा था वो एक मांग थी, तीसरी ये मांग शामिल होगी इन लोगों को किस कारण से इतनी दरिंदगी से मारा गया बिना चेतावनी दिए। ये एक बहुत बड़ा जुलूस जो महावीरा ब्रिज है, पुराना ओल्ड ब्रिज जिसको हम बोलते हैं जी टी रोड के ऊपर, वहां से होता हुआ ब्रिटिश लाइन में दाखिल हो रहा था। ब्रिटिश लाइन वही एरिया है जिसको आज हम सिविल लाइन जहाँ अलग अलग नामों से जानते हैं। जब ये जुलूस महावीरा ब्रिज के ऊपर पहुंचा तो फिर से वो ही सुबह वाली कार्रवाई हुई, अंधाधुंध गोली चलाई गई। इसमें इक्कीस से बाईस लोग हिंदू मुसलमान हिंदू मुस्लिम दोनों मारे गए और बहुत सारे लोग जख्मी हो गए। लोग वहां से जख्मियों को लेकर केदारनाथ हॉस्पिटल जो शहर के अंदरूनी शहर में लोहगढ़ गेट के साथ ही टाप टिक्का में मौजूद है, वहां पर पहुंचा। अभी ये देखने वाली बात है, तब तक जुलूस इतना आक्रामक नहीं हुआ था, इतना रोष नहीं था, इतना विद्रोह की भावना नहीं थी। पर जब वो हॉस्पिटल में पहुंचे तो वहां एक नर्स थी जो अंग्रेज नर्स थी, मेरी एसडन, इसाबेल मेरी एसडन, उसने एक बहुत भद्दा मजाक किया अमृतसरियों को। उसने कहा कि शायद पंजाबियों के के लिए इससे भी बदतर होना चाहिए था, जो जख्मी हुए, जो इन पर गोली चलाई गई, इससे भी बदतर कुछ होना चाहिए था। तो उसके कहने के बाद जो हॉस्पिटल के लोग, हॉस्पिटल में इतना बड़ा एक विद्रोह वहां पर उठा, दंगाकारी जो प्रदर्शनकारी थे अमृतसरी, इन्होंने वहां पर काफ़ी तोड़फोड़ की और नर्स को भी मारने की कोशिश की गई, पर किसी तरीके से वो बच गई। पर जो जो जुलूस था, जो जुलूस था लोगों का, जो इतना बड़ा हजूम था, वो कई पार्ट में बट गया। एक जुलूस का जो हिस्सा था वो लोहगढ़ गेट के अंदर से हो गया, गली तवाड़ियाँ से होता हुआ गली क्रोशा में पहुंचा, जहां पर जो एक जनाना मिशनरी के लिए मैनेजर का के तौर पे काम कर रही थी मिस मार्शिला शेरवुड, वो भीड़ के काबू में आ गई। उसने एक गली कुरेशा करके है, उसमें लोगों के घरों में दस्तक दी, लोगों से मदद की अपील की, पर किसी ने डर के मारे दरवाज़ा नहीं खोला और भीड़ में कुछ लोग उसको तब तक मारते रहे जब तक उन्हें ये एहसास नहीं हो गया कि वो मर चुकी है। खैर बाद में उसी के स्कूल के एक स्टूडेंट जो हिंदू था, उसके जो फादर डॉक्टर थे, वो उसको अपने घर ले गए, उसकी मलहम पट्टी की, उसको बुर्का पहनाकर उसको किसी और जगह उसके घर पे पहुंचाया गया। जो जुलूस का दूसरा हिस्सा था वो शहर के रेलवे स्टेशन की ओर चला गया, कुछ जो हॉल गेट की ओर चले गए। उस जो इतना बड़ा जुलूस था, क्योंकि मैंने बताया कि सुबह शांत एक अमन के ढंग से पूरा वो मैसेज लेके जा रहे थे कि वो पूरे शांत में ढंग से चल रहे थे। शाम को ये एक उनके अंदर सिर्फ क्रोध ही क्रोध था।
और इस क्रोध के चलते वो जो रेलवे गार्ड रॉबिन्स हैं, सार्जेंट रोनाल्ड थे, बैंक मैनेजर स्टुअर्ट और बहुत सारे लोग मारे गए अंग्रेज और बहुत सारे जख्मी हो गए। मरने वाले अंग्रेजों की गिनती पांच रही। वो जुलूस के अंदर चलते उस दिन शाम को अमृतसर के अंदर शायद ही कोई सरकारी बिल्डिंग, सरकारी बैंक, जहाँ कोई इंग्लिश जो मिशनरी कोई सोसाइटी का दफ्तर, शायद कोई साबुत बचा हो, पर उस पूरे माहौल के अंदर पांच अंग्रेज जो मारे गए वो एक अंग्रेजों के लिए बहुत बड़ा एक चैलेंज बन गया।
दस अप्रैल की इन भयानक घटनाओं के बाद कुख्यात जनरल डायर अमृतसर पहुंचे। जलंधर के कमांडर रेजिनल्ड डायर को पदोन्नत कर जनरल बनाकर अमृतसर भेजा गया। अमृतसर शहर आने के बाद उन्होंने सैनिक मुख्यालय और अपना निवास स्थान रामबाग में महाराजा रणजीत सिंह के ग्रीष्म महल को बना लिया, जिसे कंपनी बाग कहा जाता था। बारह अप्रैल को उन्होंने शहर में कर्फ्यू लगा दिया। उसके बाद तेरह अप्रैल को कई महत्वपूर्ण बैठकें होनी थी, जिनमें से एक बैठक जलियांवाला बाग में होनी थी।
अगली सुबह बारह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस की सुबह दस बजे जनरल डायर ने अपने साथ एक सौ पच्चीस अंग्रेज और तीन सौ दस भारतीय सैनिकों को लेकर पूरे शहर की गश्त की। जब वे सुल्तानविंड पहुंचा जनरल डायर अपनी फौज के साथ, तो वहां पर नौजवानों की काफ़ी भीड़ जमा थी। जनरल डायर की सोच ये थी कि शायद उसको देखते ही भीड़ जो भाग जाएगी, पर इसके उल्ट हुआ। उन्होंने जनरल डायर का मजाक बनाना शुरू कर दिया वहां पर भीड़ ने, जो नौजवान खड़े थे, और उन्होंने काफ़ी ऐसे शब्द बोले जो शायद जनरल डायर के लिए भी सोचा नहीं होगा उसने कि उसके लिए भी ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया जा सकता है। उसका हर तरीके से मजाक बनाया गया। जनरल डायर ने उसी वक्त जो उसके मतहत थे, उसके जूनियर थे, उन्हें एक अपील नाम से पोस्टर जारी करने के लिए कहा। ये दो विषयी पोस्टर था, गुरमुखी और शाहमुखी, उर्दू और पंजाबी में लिखा था। ये चेतावनी पोस्टर था एक, जिस पे लिखा गया था कि शहर में धारा एक सौ चौतालीस लागू हो चुकी है, कहीं पर भी चार लोग चार से ज़्यादा लोग इकट्ठे नहीं होंगे, रात को आठ बजे के बाद कोई शहर में बाहर नहीं निकलेगा और बिना कारण बताए शहर छोड़कर जाने वाले के विरुद्ध सजा दी जाएगी उसे, और जो इन हुक्मों का पालन नहीं करेगा उसके लिए सख्त सजाएं निर्धारित की गई थी। ये पोस्टर शाम को तकरीबन लगाना शुरू किया गया। और देखिए, समझने वाली बात जहाँ पर है कि जलियांवाला बाग में हम हमेशा जिक्र करते हैं कि जलियांवाला बाग में जो नरसंहार जिस दिन हुआ तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को, बीस हज़ार पंद्रह से बीस हज़ार के करीब लोग इकट्ठे थे। अब उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर आज की डेट में देखें, सौ साल भी हमने मना लिया, कहीं पर भी पाँच हज़ार से ज़्यादा कभी गैदरिंग नहीं हुई। उस वक्त गैदरिंग होने का कारण क्या था? अक्सर ये सवाल पूछा जाता है कि तब क्या था कि लोग इतनी पाबंदियां होने के बावजूद, कर्फ्यू लगा होने के बावजूद जलियांवाला बाग में पंद्रह से बीस हज़ार पहुंच गए। इसके लिए जो नोटिस था, अब देखिए उसने वार्निंग नोटिस एक जारी करने के लिए कहा, पर ये नोटिस सिर्फ उन्नीस जगह पर अंदरून शहर के, जो अंदरूनी शहर है, लोगड़ आबादी जहां पर क्रांतिकारियों का गढ़ था, डॉक्टर सरपाल के घर के आसपास और कुछ जगह पर, सिर्फ उन्नीस जगह पर ये पोस्टर लगाया गया। माने कि पचासी परसेंट जो शहरी थे उन्हें इसके बाद में कोई इल्म नहीं था कि ऐसी कोई वार्निंग दी गई है कि धारा एक सौ चौतालीस हो चुकी है। और जो दूसरे शहरों से शहरों से आए हुए लोग थे वो उनको इसके बारे में कतई जानकारी नहीं थी। तो और बारह अप्रैल को दो इंसिडेंट एक साथ होते हैं। एक तो जैसे मैंने बताया कि जब पोस्टर लगाए गए, पोस्टर के साथ साथ वो लड़का मुनादी कर रहा था ढोल नगारे के साथ, जो सरकारी कर्मचारी था, कि जे जो नोटिस में लिखी हुई बात थी वो पढ़ के सुना रहा था कि लोगों को घर से बाहर नहीं निकलना है, धारा एक सौ चौतालीस लागू हो चुकी है और जो हुक्म नहीं मानेंगे उनके विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। और बारह अप्रैल को ही अमृतसर की टाप खटीका में जो हिंदू सभा स्कूल है वहाँ पर जलसा हुआ है, एक मीटिंग की गई। मीटिंग में यह तय किया गया कि एक जो रोष सभा है, जो प्रस्ताव, चार प्रस्ताव पास किए जाने थे, जैसे एक एक था कि रोल्ट एक्ट के विरुद्ध में था, एक जो दस अप्रैल को उन्होंने अंग्रेजों ने हरकत की बिना वार्निंग दिए हिंदुस्तानियों को मारा, एक वो था, उनकी शांति के लिए एक प्रेयर करनी थी। तीसरा यह था कि साथ में कि जो अमृतसरियों को अपील की जानी थी कि वो अंग्रेज हुकूमत के प्रति वफादार बनकर रहें, जो प्रशासन की स्ट्राइक बंद करने को कहा है कि वो स्ट्राइक बंद करें, क्योंकि उन दिनों स्ट्राइक चल रही थी शहर में। उसके बाद ये डिसाइड किया गया कि एक जो रोष सभा है अंग्रेजों के विरुद्ध जो एक प्रस्ताव पास किए जाने हैं वो शहर के वंदे मातरम हॉल में पास किए जाएंगे। वंदे मातरम हॉल के बारे में बता दूं कि ये बाबू कन्हैया लाल की कोठी थी, क्रांतिकारी थे जो सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इसका उद्घाटन किया। ये कोठी उस वक्त क्रांतिकारियों का एक गढ़ बना हुआ था। बाद में इसी में रीजेंट सिनेमा जो चालू किया गया, दुर्भाग्य है कि वो बिल्डिंग भी आज थोड़े महीने पहले वो ख़त्म कर दी गई, डिमोलिश हो चुकी है। ये दूसरी मीटिंग वहाँ पर की जानी थी। माना जाता है कि उसी मीटिंग में जो पुलिस का मुखबिर था हंसराज, उसने ये प्लानिंग को अपने ढंग से अंजाम दिया। उसने कहा कि दो मीटिंग की बजाय एक ही मीटिंग होनी चाहिए, वो भी जलियांवाला बाग में। खैर उसकी राय पर सभी ने सहमति जाहिर की और उसके जैसे जैसे वो एक ढोल नगारे के साथ ये चेतावनी दी जा रही थी कि लोग इकट्ठे नहीं होंगे बाजारों में, उसी तरह एक छोटा लड़का ढोल नगारे के साथ बाजारों में घूम घूम कर ये बता रहा था कि तेरह अप्रैल को शाम साढ़े चार बजे जलियांवाला बाग में जलसा होगा और वहाँ पर जो हमारे लोकप्रिय लीडर हैं दोनों, उनके बारे में मते पास किए जाएंगे और जो भी बाकी जो जो मतों की रूपरेखा थी वो वहाँ पर लोगों को मुनादी के जरिए बता रहा था।
लेकिन जलियांवाला बाग क्या था, आइए जानते हैं इस बाग का इतिहास और ये भी कि किस तरह तेरह अप्रैल सन उन्नीस सौ उन्नीस को जलियांवाला बाग खून खराबे, चीत्कार और वहशत का मैदान बन गया।
बहुत सारे लोगों का यह भी सवाल रहता है कि जलियांवाला बाग बना कैसे। दरअसल हिम्मत सिंह जल्लेवाल के नाम से ये बाग जो जल्ले जल्लेवाला बाग था, पहले बिगड़ता हुआ नाम जलियांवाला बन गया। जो हिम्मत सिंह जल्लावाला थे वो जसवंत सिंह नाभा जो के वकील भी रहे, बाद में उन्होंने महाराजा रंजीत सिंह के दरबार में भी कई सेवाएं दी। तो महाराजा रंजीत सिंह ने उन्हें जो कटड़ा अलाट किया था, जो भूमि अलाट की थी, वहीं पर जब बाग मौजूद है। और अगर पुराने स्ट्रक्चर में देखें तो बाग के पहले नरसंहार होने के वक्त या उससे पहले जो था, वहाँ पर संत प्रकाश सिंह जो Punjab के पहले इंस्पेक्टर जनरल थे, उनकी मदर की, उनकी माँ की समाधि थी और जहाँ कुछ खजूर के वृक्ष थे, एक कुआं था जिसके कोई मुंडेर नहीं था, वो ज़मीन के तल के बराबर था और साथ में जब कोई छाएँ देने वाले वृक्ष थे आम। इसके अलावा कुछ भी नहीं था। छोटी थोड़ी सी झोंपड़ियाँ थी उस वक्त नरसंहार के वक्त भी, कोई एक इतना बड़ा प्रोमिनेंट बाग नहीं था। तेरह अप्रैल की सुबह जनरल डायर ने करीब साढ़े दस ग्यारह बजे एक शहर में गश्त की। उस वक्त उसके साथ जो city superintendent Ashraf Khan, sub inspector Ubaidullah और जो नायब तहसीलदार थे मलिक फतेह खान घोड़ों पर उसके साथ थे। जब ये लोग गश्त करके वापस रामबाग में लौटे तो इनके साथ एक सौ पच्चीस से एक सौ तीस लोग थे जिनके हथकड़ियाँ डाली गई थी पैरों में, उनको पकड़ कर बुरे ढंग से जो लाया गया। उसके बाद साढ़े बारह बजे फिर एक गश्त की, तब जो ढाई सौ से तीन सौ लोगों को अरेस्ट करके वहाँ पर लाया गया। अब साढ़े बारह बजे बाग में जब रंजीत महाराजा रंजीत सिंह पैलेस में जनरल डायर अपनी वाइफ एनी डायर के साथ बैठा हुआ था, तो सी I D inspector Jawaharlal ने उसको एक खबर दी कि बाग में पंद्रह सौ से सोलह सौ लोग पहुंचना शुरू हो चुके हैं। जनरल डायर चाहता तो वो इसको उसी वक्त जो भीड़ को वहाँ से हटा सकता था, जो एक बड़ा नरसंहार होने जा रहा था उसको टाला जा सकता था, पर जनरल डायर ने ऐसा कुछ नहीं किया। उसकी जो वाइफ थी एनी डायर, उसने पूछा are you any any tension? तो जनरल डायर का जवाब था नहीं, आज टेंशन जो रिमूव करने का दिन है, आज टेंशन खत्म होने का दिन है। ये जो उन दोनों का डायलॉग था वो ट्रायल के अंदर भी उसका जिक्र हुआ।
जो जनरल डायर का बाद में ट्रायल चला, तो क्लियर हो जाता है कि डायर की मंशा कुछ ज़्यादा सही नहीं थी उस वक्त। शायद यह भी माना जा सकता है कि उस वक्त तक उसको लाहौर से ऐसे आर्डर आ चुके थे कि अगर वो ज़रूरत समझे तो वो निर्दोष लोगों पर गोली चलाने से हिचकिचाए नहीं। उनकी बातचीत से ऐसा क्लियर होता है। खैर उसके बाद डेढ़ दो बजे फिर दो जो रिपोर्ट आई उसके अंदर था कि बाग के अंदर पाँच हज़ार लोग इकट्ठे हो चुके हैं। साढ़े चार बजे जनरल डायर वहाँ से रामबाग से अपनी गाड़ी में जलियांवाला बाग की ओर निकला और उसके पीछे उसकी जो पैदल फौज थी वो भी थी। एक गाड़ी थी जिसके ऊपर मशीन गन लगाई गई थी और जनरल डायर की गाड़ी में उसका जो चहेते थे प्लूमर और स्टुअर्ट, मिस्टर स्टुअर्ट, ये दोनों साथ में बैठे थे। जो सिटी जेल थी उसके सुपरिटेंडेंट थे, एक एस पी थे मिस्टर रहेल भी। तो जब ये लोग चौक फहारा में पहुंचे जो जलियांवाला बाग से महज कोई बीस या पच्चीस कदम आगे है, थोड़ी पहले डाकखाना भी है वहाँ पर, वहाँ से आज के हम कंपेयर नहीं कर सकते जो आज की बन चुकी है वहाँ पर। अभी तो खुली सड़कें हैं काफ़ी ज़्यादा। वहाँ महज छः फुट चौड़ी सड़क थी, जिसके चलते वो ना तो जनरल डायर वाली गाड़ी आगे जा सकती थी और ना ही जो मशीन गन वाली गाड़ी थी वो आगे जा सकती थी। जनरल डायर कुछ सेकंड के लिए वहाँ पर रुका और बाग में पहुँचा। बाग में जो जलसा था वो स्टार्ट हो चुका था साढ़े चार बजे के करीब। तो उबड़ खाबड़ बाग में एक मिट्टी का बड़ा सा एक तोंदा, एक बड़ा सी ढलान थी जिसको मंच के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा था। और मंच पर डॉक्टर जो डॉक्टर गुरबख्श राय थे वो उसकी सारी अध्यक्षता वो कर रहे थे। उनके अलावा अब्दुल अजीज माजिद, अब्दुल अजीज़, राय राम सिंह, दार सिंह, दुर्गा दास और अंग्रेजी पुलिस का जो मुखवर्त हंसराज हंस था वो भी वहाँ पर मौजूद था। सभा में प्रस्ताव पास कर किए जा रहे थे। साथ में जो नेशनल बैंक के क्लर्क थे ब्रिज गोपीनाथ बेकल, वो अपनी कविता फरियाद पढ़ रहे थे। अभी उन्होंने अपनी कविता का पहला अशार पढ़ा था, पहला शेर ही पढ़ा था कि जनरल डायर ने पोजीशन संभाली और पच्चीस सैनिक उसके एक साइड पर, पच्चीस सैनिक एक साइड पर बैठ गए और बिना भीड़ को चेतावनी दिए फायर का ऑर्डर किया गया। करीब पंद्रह मिनट तक रुक रुक कर गोलियां चलती रही। जो गोलियां मिली वहां से रोंद मिले उनके सोलह सौ पचास रोंद मिले। माना जाता है कि सोलह सौ पचास गोलियां चली होंगी। और देखते ही देखते पंद्रह मिनट के अंदर वहां पर लाशों का एक बड़ा ढेर लग गया। एक कुआं था जो जमीन के बराबर पे था, एक सौ बीस लोग उसमें गिर गए, उनकी डेड बॉडी बाद में निकाली गई। कुछ लोगों को ये पता नहीं था उनकी गोली कहाँ पर लगी। कुछ दीवारों दीवार पर चढ़ के भागने की कोशिश की, कुछ की लाशें दीवार पर और कुछ की आसपास की गलियों में मिली।
शाम तक ऐसा मंजर बन चुका था कि जिसके बारे में जिक्र करते हुए भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि वहाँ पर लोग चिल्ला रहे थे, तड़प रहे थे, पानी मांग रहे थे, कुछ अपनी जो दर्द के कारण आहें भर रहे थे, पर ना तो उनकी वहाँ पर कोई सहायता करने वाला था और ना ही उनको कोई पानी पिलाने वाला। ऐसा मंजर अठारह सौ सत्तावन के बाद पहली बार था जो जलियांवाला बाग में बना। ऐसे ढंग से शायद ही उसके बाद किसी देश में कहीं पर भी ऐसा कोई नरसंहार हुआ हो कि जैसा जलियांवाला बाग में उस दिन हुआ।
जलियांवाला बाग़ कांड के बाद भी क्रूरता खत्म नहीं हुई। उसके बाद जो हुआ वो और भी भयानक था। शहर में मार्शल लॉ लगा दिया गया और लोगों को सख्त सजाएं दी गई। इसी के तहत एक गली में लोगों को रेंग के जाने को कहा गया। इस गली को आज भी रेंगने वाली गली कहा जाता है। महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर जैसे नेताओं ने इस पूरी घटना की निंदा की, लेकिन इन तमाम दर्द भरी घटनाओं के बीच लोगों की बहादुरी की कहानियां भी सामने आई। इस कांड में मारे गए लोगों का स्मारक बनाने की भी तैयारियां चल रही थीं।
तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस का इतना बड़ा नरसंहार होने के बाद आ, सभी लोग समझ रहे थे कि शायद अंग्रेजी हुकूमत में जो एक अकड़ थी, एक उनमें जो द्वेष था, वो शायद थोड़ा कम होगा, क्योंकि बहुत बड़ा नरसंहार था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस का। पर इसके बावजूद चौदह अप्रैल को अमृतसर के टाउन हॉल में एक मीटिंग हुई। जनरल डायर और माइल्स हेरमैन जो डिप्टी कमिश्नर अमृतसर थे, दोनों इस मीटिंग में शामिल थे और लोगों को फिर डराया गया। जनरल डायर ने खुले तौर पर चेतावनी दी उन्हें कि अगर वो जो स्ट्राइक है वो नहीं खोलते, जो शहर के दुकानदार हैं, तो वो पंद्रह मई पंद्रह अप्रैल जो अगला आने वाला दिन है, वो उस उस दिन तेरह अप्रैल जैसा ही एक और नरसंहार दोहराया जाएगा, माने कि लोगों पर उससे भी बड़े ज़्यादा अत्याचार किए जाएंगे। तो इसको सुनने के बाद लोग सहम गए और जो स्ट्राइक थी जो लंबे समय से चलती आ रही थी वो ख़त्म हो गई। ऐसा ही कुछ, क्योंकि फौजी राज लागू हो चुका था अमृतसर में, तो पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को बहुत सारी ऐसी जो ट्रायल के दौरान जो स्टेटमेंट भी रिकॉर्ड की गई जिनमें बताया गया कि लोगों पर अत्याचार, बेतहाशा अत्याचार होने शुरू हो गए थे। कि तेरह अप्रैल को होने के बाद लोग समझ रहे थे कम हो गए, जहाँ बाकी शहरों के लोग ये समझ रहे थे कि शायद अमृतसर में एक बहुत बड़ा नरसंहार हुआ और उसके बाद अमन बहाल हो चुका है, पर जहाँ पर उल्ट था।
तेरह अप्रैल के बाद चौदह अप्रैल को मीटिंग हुई, उसमें लोगों को डराया गया। पंद्रह अप्रैल को जो अमृतसर में जो हमारे मेन जो जहाँ के एडवोकेट थे, उनके जो मतहत लोग थे, उनके कर्मचारी थे कोर्ट के, उनके सामने मुलजमों के सामने ज़मीन पर बैठाया गया। उनसे एक जो कुल्लियों वाला काम कराया गया, उनसे सामान उठाकर दूसरी जगह शिफ्ट कराया गया। इसमें जो वृद्ध वकील थे, बुजुर्ग वकील थे, उन्हें भी इसमें कहीं पर भी छोड़ा नहीं गया। जानबूझकर उन्हें ब्याज बेइज्जत करने के लिए उन्हें एस पी ओ का रैंक दिया गया, स्पेशल सिपाही बनाया गया। उन उनके सामने निर्दोष अमृतसरियों को कोड़े लगाए जाते थे। और इन्हीं दिनों में अब एक और भी जिक्र आता है कि जैसे लोग सोच रहे थे तेरह अप्रैल रामनवमी इतना बड़ा हुआ और जो लीडर थे, बड़े लीडर, उनके साथ क्या हुआ। तो सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल सरपाल और चौधरी बुग्गा मल, जितने भी हमारे प्रोमिनेंट महाशय रतन चंद, डॉक्टर हाफिज मोहम्मद बशीर, बहुत सारे लीडर जो होते उनको काले पानी की सज़ा या फांसी की सज़ा सुनाई गई। जो आ, मस्जिद जैसे हमने जिक्र किया था रामनवमी वाले दिन शबील का, तो इमाम गुलाम जिलानी साहब थे जो आ, जो मस्जिद में बहुत बड़ी भूमिका निभा रहे थे उस दिन, उनको उस वक्त मस्जिद में से अरेस्ट किया गया जब वो नमाज अदा कर रहे थे। उन्हें पकड़कर जेल में ले जाया गया। वहाँ पर उनके साथ ऐसे अत्याचार किए कि जिनका शायद जिक्र करना भी मुनासिब नहीं होगा, करना मुश्किल भी है। उन्हें इतनी यातनाएं दी गई कि उनकी वहीं पर डेथ हो गई। उन्नीस अप्रैल को जब जनरल डायर शहर की गश्त करते हुए एक गली कुरैशा में पहुंचा, लोहगढ़ गेट के अंदर, तो रामनवमी के अगले दिन जिस मार्शिला शेरवुड को जहां पर मारा गया था, पीटा गया था, वहां पर उस गली में पहुंचा तो उसको उस दिन के बारे में सारा कुछ बताया गया। अब जनरल डायर ने कहा कि एक मिशनरी लेडी को के साथ अत्याचार हुए हैं, एक निर्दोष जो अंग्रेज लेडी के साथ अत्याचार हुए हैं, तो एक यादगारी गली बन गई है। उसने वहाँ पर पूछा कि हिंदू जब अपने तीर्थ में जाते हैं तो किस तरह जाते हैं, तो उसे बताया गया कि नाक से रेंगते हुए वो परिक्रमा करते हैं। तो जनरल डायर ने कहा कि ये एक यादगारी गली है, वो ऐसी ही उनको रेंग कर जहाँ से निकलना पड़ेगा। एक जो क्रॉलिंग ऑर्डर जारी किया गया, जिसके पूरे वर्ल्ड में जिसकी निंदा की गई बाद में, उसके चलते गली कुरेशा में डेढ़ सौ मीटर की गली, लंबी गली में दो जगह डस्टबिन रख दी गए और लोगों को कहा गया कि वो नाक से पेट के बल रेंगते हुए वहां से निकलेंगे। बहुत सारी पिक्चर्स भी हैं उस वक्त की, जिसमें एक वृद्ध, एक प्रेग्नेंट लेडी, एक जो ब्लाइंड व्यक्ति है वो रेंग के हुए चलता हुआ दिखाई दे रहा है। मतलब अत्याचार की हद थी। जो नहीं मान रहे थे, जे जे नहीं कर पा रहे थे रेंग कर निकलने के, जिनके लिए मुश्किल था, उनके लिए उनके उन्हें हाथों से नालियाँ साफ करने के लिए कहा गया। और वहाँ पर फ्लोपिंग बूथ बनाए गए। जो प्रोमिनेंट जो मेन मेन जगह थी अमृतसर में, जैसे गोलबाग हो गया, रेलवे स्टेशन हो गया, और कई जगह पर ऐसे फ्लोपिंग बूथ बनाए गए, लोगों को पनिशमेंट दी जा रही थी, वहाँ पर बांध कर कोड़े लगाए जा रहे थे। गली क्रोएशिया के सेंटर में भी एक फ्लोपिंग बूथ था, जहाँ पर जो लोग उस दिन जो ऑर्डर नहीं फॉलो कर रहे थे उन्हें कोड़े लगाए गए। जनरल डायर तो जहाँ तक भी धमकियाँ दे रहा था, जो चौदह पंद्रह अप्रैल की मीटिंग थी, जैसे उसमें जहाँ इससे पहले की जो मीटिंगें हुई, ग्यारह अप्रैल की मीटिंग भी थी, उनमें जो डिप्टी कमिश्नर अमृतसर था शरेआम कह रहा था कि अमृतसर में बम्बारमेंट की जाएगी। हालांकि शहर के लोगों ने उसे, जैसे लाला डोलन डोलन दास थे, बालमुकुंद थे, उन्होंने उन्हें समझाया कि अमृतसर में श्री हरमंदिर साहब भी मौजूद हैं, अगर बम्बारमेंट करती है अंग्रेजी पुलिस या अंग्रेजी जो प्रशासन है, तो अगर उसके चलते, बम्बारमेंट के चलते, बमबारी के चलते दरबार साहब को किसी तरीके का कोई नुकसान पहुंचता है, तो हिंदुओं, मुसलमानों और सिखों की जो लोकल हैं, सभी की सभी की भावनाएं तीर्थ के साथ जुड़ी हैं, तो उसके लिए अंग्रेजों को बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है। खैर उन्होंने वो आइडिया ड्रॉप कर दिया, पर जो अत्याचार थे क्रोलिंग ऑर्डर के चलते या फ्लोपिंग बूथ के चलते, जो लगातार जारी थे। मतलब इस इनकी जो जो जे अत्याचार हो रहे थे, इससे शायद पूरा देश उस वक्त वाकिफ नहीं था। और इस नरसंहार के बाद बाद में देखें तो टैगोर, महात्मा गांधी ने जहां इसकी निंदा की, वहीं पर एक जो जलियांवाला बाग में एक दर्शक दर्शक पुस्तिका है वहां पर पड़ी हुई, जिसमें डोनाल्ड नामी एक अंग्रेज ने उन्नीस सौ अठत्तीस में लिखा है कि मुझे इस गली में जब मैं जाता हूं तो मेरे को मेरी और जो लोग देखते हैं मुझे वो एक हत्यारे की नज़र से देखते हैं, मेरे को एक हत्यारा समझ रहे हैं। तो उसने कहा था कि मेरे को हत्यारों को एक समुदाय का मेंबर समझा जा रहा है, जो मेरे लिए बड़ी दुख की बड़ी बात है, और मुझे सभ्यता के नाम पर जो ये इतना बड़ा कत्लेआम किया गया है, मैं इसकी निंदा करता हूँ, और मुझे कट्टर कहलाने की तुलना एक काफिर कहलाना वाजिब लगता है। बहुत सारे ऐसे लोग थे, बहुत सारी ऐसी सोसाइटियाँ थी जिन्होंने इसका विरोध किया, और इसके लिए बहुत सारी एजिटेशन बाद में चली, जिसी के कारण जो जनरल डायर को जो इसके लिए उसको एक किलर के नाम के, एक हत्यारे के नाम पर जो उसका बना बताया गया, एक बहुत बड़ा एक राष्ट्रीय विद्रोह इसके बाद उठा, जिसकी जो मूल जिसका कारण जलियांवाला बाग था। जलियांवाला बाग नरसंहार के बाद एक और जहां धमकियां दी जा रही थी लोगों को, क्रोलिंग ऑर्डर जैसे भयानक एक निंदनीय जो ऑर्डर रिलीज किए जा रहे थे, वहीं हंटर कमीशन ने एक हंटर कमीशन कायम किया गया, जिसके चलते जो लीडर पकड़े गए थे, जिनमें डॉक्टर सत्यपाल सरपाल, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू, महाशाह रतन चंद, चौधरी बुग्गा मल, इनकी जो सजाएं थी कंपनसेट करने के लिए इनकी सजाएं कम कर दी गई।
और साथ में एक मुआवजे की लहर चली कि जो जो लोग इसमें जिनके परिवार मारे गए या जिनका जानी माली नुकसान जो भी हुआ है उनको मुआवजे दिए जाएं। परिवार की एनुअल इनकम के हिसाब से सभी लोगों को मुआवजे दिए गए। जिनका कुछ थोड़ा बहुत नुकसान हुआ था उनको भी, जैसे कईयों के इसमें जो लिस्ट है उसमें लिखा हुआ है कईयों के साइकिल तक उस भीड़ के चलते उस दिन जो दस अप्रैल को जो हुआ सारा कुछ, उसमें साइकिल टूट गया, किसी का दुकान को नुकसान पहुंचा, जो भी था उनको सभी को कंपनसेट करने के लिए मुआवजा दिए गए। जलियांवाला बाग में मारे गए लोगों के परिवार भी उसमें शामिल थे। दो औरतें ऐसी थी, महान औरतें उनको कहा जाएगा कि जैसे अतर कौर भागवल वाडिया की वाइफ और जो एक थी रानी रतन देई छज्जूमल की वाइफ। इन दोनों लेडीज ने ये कहकर मुआवजे की राशि जो उनको पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपया दिया जाना था, उन्होंने ये कहकर ठुकरा दिया कि वो हत्यारी गवर्नमेंट से अपने पतियों का कत्ल के बदले में ये पैसा नहीं लेंगे। बाद में खैर जो रतन देई थी उसका एक और भी था कि उसकी जो स्टेटमेंट जलियांवाला बाग में भी है, जो उसने नेशनल मेमोरियल ट्रस्ट को भी दी, उसमें उस दिन अकेली वाहिद एक लेडी थी जिसने पूरा उस दिन ब्यौरा बताया कि रात को जलियांवाला बाग में कैसा माहौल था। नरसंहार के बाद लोगों की लाशें पड़ी हुई थी, कोई दर्द से चिल्ला रहा था। एक उसने जिक्र किया कि एक लड़का, सिख लड़का, वो उसके पास आया, उसने मदद की अपील की, मदद के लिए हाथ भी बढ़ाया, माना जा रहा था कि वो शहीद उधम सिंह थे। बहुत सारी उसने ऐसे उसकी स्टेटमेंट में ऐसे तथ्य सामने आते हैं जो किताबों में दर्ज नहीं है। खैर उसी दौरान जब ये सारा कुछ चल रहा था उसी वक्त अंग्रेज हुकूमत कुछ और भी सोच रही थी। उन्हें पता था कि ये यादगार आने वाले टाइम में बहुत बड़ा एक स्मारक बन जाएगा, एक नेशनल लेवल की इसको प्रसिद्धि मिलेगी और वर्ल्ड में सब लोग इसको देखने आएंगे और अंग्रेज हुकूमत का क्रूप चेहरा तब तो लोगों के सामने आता रहेगा। उन्होंने सोची समझी प्लानिंग के अधीन इसको जो यादगार को ख़त्म करने का एक इरादा किया। वहाँ पर जो बत्तीस के करीब लोग रह रहे थे नाजायज़ कब्जा करके, उनको हटाकर वहाँ पर एक कपड़ा मार्केट बनाने की कोशिश की गई। जब महात्मा गांधी को जो इस बात की जानकारी मिली तो जो सी एच मुखर्जी थे कलकत्ता से आए थे, उन्होंने ये जानकारी दी और गांधी जी ने उन्हें कहा कि आप घर घर जाके एक चंदा इकट्ठा कीजिए और इस जगह को भारत खरीदेगा, हम खरीदेंगे। उसको खैर उन्होंने घर घर जाकर करीब नौ लाख तीस हज़ार रुपये इकट्ठे किए और जो वहाँ पर बत्तीस लोग रह रहे थे उनको उन्होंने पाँच लाख पैंसठ हज़ार देकर उनसे वो ज़मीन खरीद ली और बाद में वहाँ पर एक स्मारक का काम शुरू हुआ। तो एक बहुत बड़ी बात है कि शायद महात्मा गांधी या सी एस मुखर्जी, जिनके सुपुत्र, जिनके पड़पोतरे जो एस के मुखर्जी आज भी जलियांवाला बाग के सेक्रेटरी हैं, अगर ये लोग उस वक्त सही टाइम पर ये कदम ना उठाते तो शायद ये यादगार कभी हम देख नहीं पाते। और इसमें सबसे बड़ी समझने वाली एक बात यह भी है कि हर साल हम वहाँ पर इन जो अनजान शहीद हैं हमारे लिए, क्योंकि इनके नाम कहीं पर भी दर्ज नहीं है, इनको श्रद्धांजलि देने जाते हैं। तो हमेशा ही जब भी मैं लिखता हूँ, मैं हमेशा ही एक डिमांड रहती है कि आपको जो समझना होगा कि ये जितने भी शहीद हैं, ये आज़ादी का इतना बड़ा भवन जिसका आज हम आनंद ले रहे हैं, जो उसकी बुनियाद है, ये नींव के वो पत्थर हैं जब जो कभी ऊपर से दिखाई नहीं देंगे, पर इनके बिना आज़ादी की इतनी बड़ी इमारत खड़े रहना स्वाभाविक नहीं था।
जलियांवाला बाग़ कांड के सौ साल बाद भी उसके बारे में कई बातें की जाती रही हैं, फिर भी कई सवाल ऐसे हैं जिनका आज भी कोई जवाब नहीं मिल पाया है। ऐसा ही एक सवाल ये है कि इस कांड में कुल कितने लोग मारे गए थे। इतिहासकार श्री कोचर ने अपने शोध के दौरान और दस्तावेज तैयार करते वक्त इस मामले से जुड़ी कई नई कहानियां खोजी हैं।
जो सरकारी गिनती थी जहाँ पर जलियांवाला बाग़ में मारे जाने वालों की अलग अलग थी। सबसे बड़ा दुर्भाग्य यह है कि सौ साल इस नरसंहार को बीत चुका है, कभी पर भी कहीं पर भी ये चर्चा नहीं की गई कि उस दिन बाग में कितने लोग असल में मारे गए, कितने लोग जख्मी हुए। अगर उस वक्त की रिपोर्टें देखें तो वो बिल्कुल उन पर विश्वास नहीं किया जा सकता। जैसे कुछ विदेशी अखबार थे, उन्होंने तो क्लियर ही बोल दिया कि ये एक मुठभेड़ थी, कहीं पर भी ये नरसंहार नहीं था, कहीं पर भी अंग्रेजी फौज ने गोली नहीं चलाई। और जो सरकारी डाटा था, जो लोकल लेवल पर काम कर रहे थे, उनमें कहा गया कि आठ सौ के लोग के करीब जो लोग पीड़ित हैं, उनमें मारने मरने वाले भी और जख्मी होने वाले भी। जो होम मिनिस्टर की इक्कीस D R two number file है एक, उसमें जे पी थॉम्सन और एच डी क्रेग ने जो चौदह अगस्त उन्नीस सौ उन्नीस को कंप्लीट की जो लिस्ट, उसमें उन्होंने कहा था कि तीन सौ से कम लोग मारे गए। ओडवायर ने जो माइकल ओडवायर थे जो लाहौर में थे, उन्होंने उन उनकी जो रिपोर्ट थी उनकी ओर से जारी की गई, उसमें उन्होंने बताया कि दो सौ से भी कम लोग मारे गए थे। अब जो सेवा समिति जिन्होंने संस्कार किया, उनका मानना था कि टोटल पाँच सौ लोग मारे गए। जैसे अमृत बाजार पत्रिका ने जो स्वामी श्रद्धानंद थे उनको अमृतसर में भेजकर उन्होंने जो आंकड़े इकट्ठे किए, उन्होंने कहा पंद्रह सौ के करीब लोग मारे गए। जो जलियांवाला बाग यादगारी ट्रस्ट है उनके पास तीन सौ छियासी नामों की सूची है, कि कईयों के पास तीन सौ इक्यासी है, तीन सौ उन्यासी है, ऐसे अलग अलग नामों की अलग अलग सूचियां हैं। जो हमारे पास सूची है उसमें भी पाँच सौ एक नाम दर्ज हैं। जब मैंने इन सभी को सर्च किया, कहीं पर भी कोई भी लिस्ट है जो सही नहीं है। अब जो पाँच सौ एक वाली लिस्ट भी इन्होंने बनाई, उसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो बाद में जिंदा मिले, उसमें हालांकि उन्हें बताया गया कि उनकी डेथ हो गई, पर बाद में वो जख्मी हालत में मिले, उनका इलाज चला, वो उसमें से ठीक भी हो गए।
अब को, कुछ नाम रिपीट किए गए हैं। दरअसल इसमें बहुत सारे लोगों की शिनाख्त नहीं हो पाई थी और बहुत सारे लोग इस जो नरसंहार के बाद सामने आने के लिए तैयार नहीं थे, इसलिए इसकी गिनती का सही अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। जब भी आ, मैंने इस पर लेक्चर देता हूँ, कहीं पर भी बोलते हैं, बातचीत करते हैं जलियांवाला बाग़ के बारे में, जहाँ आर्टिकल लिखे जाते हैं, तो एक सवाल रहता है लोगों का कि मुझे कैसे पता चला कि ऐसी जानकारियाँ जो इतिहास की किताबों में नहीं थी वो कैसे हुई। बहुत सारी ऐसी जानकारियाँ जो क्योंकि जो बातचीत के जरिए में ए, के नहीं बताई जा सकती, कई अखबारों में लिखी भी जा चुकी हैं उसके बारे में, वो जानकारियाँ मेरे तक कैसे पहुँची। तो उसका जो है कि जब मैंने भी बचपन में यही पढ़ा कि जलियांवाला बाग़ में गोली चली, एक चैप्टर था सभी बच्चों की किताबों में रहता है, स्कूल की किताबों में, कॉलेज में भी पढ़ाया जाता है history में, कि जलियांवाला बाग़ में नरसंहार हुआ, अंग्रेजी पुलिस ने गोली चलाई और इतने लोग मारे गए। पर इसके बाद क्या हुआ, जहाँ क्यों हुआ, इसको जानने के लिए जो मेरी एक जो ख्वाहिश थी इसके मेरे अंदर, वो मेरे को उन लोगों के पास ले गई जो पीड़ित परिवार थे, जिनका जलियांवाला बाग़ में जहाँ तो जिनके परिवार मारे गए या जिन्होंने ये खुद होते हुए देखा, जिसमें सरदार शिंगारा सिंह सुल्तानविंड के थे, भरपूर सिंह मोकल थे, और भी बहुत सारे लोगों से मिला जो इस नरसंहार के दिन वहाँ पर मौजूद थे। उनके पास कईयों की कुछ फोटोग्राफ मिली, कुछ डायरी के पन्ने मिले। उस दिन एपिसोड रियल में क्या हो रहा था जो किताबों में नहीं आया, वो उनसे जानकारी मिली। कुछ बहुत सारी फ़ोटो कलेक्शन मेरे पास हुई, जिसमें से एक वो आज आज वो फोटोग्राफ मतलब देखता हूँ तो पूरा पूरा एक history का एक चैप्टर खुल जाता है। रोती हुई लेडीज़ की फ़ोटोग्राफ है, संस्कार की फ़ोटोग्राफ है, जलियांवाला बाग़ में जिस जलसा हुआ उस दिन की फ़ोटोग्राफ है, शबील की फ़ोटोग्राफ है, रामनवमी का जब पानी जल पिलाया जा रहा था उस दिन जो रोस मार्च हुआ शहर में उसकी फ़ोटोग्राफ्स हैं, जो जलियांवाला बाग़ रामनवमी के दिन जुलूस निकाला गया उसकी फ़ोटोग्राफ। ये कुल मिला के देखें तो बहुत कुछ कहती हैं। सबसे बड़ी बात, सेठ राधा किशन जो उस वक्त तेरह साल की उम्र थी, जिनकी चौदह साल उम्र थी, वो बाग के बाहर मौजूद थे, पर उन्होंने सारा एपिसोड होते हुए देखा। एक सेठ परिवार, एक लाला परिवार से संबंधित होने के बावजूद वो इस फ्रीडम फाइटर में कूदे। इसी कारण जलियांवाला बाग़ को देखकर उन्होंने बाद में बहुत सारा जिंदगी में स्ट्रगल किया, बहुत सारी जेलों काटी उन्होंने। तो ऐसी बहुत सारी आज भी जानकारियाँ हैं, बहुत सारी नई जानकारियाँ मिल रही हैं, पर इस सब के बावजूद एक जो चिंता का विषय है, सौ साल बीत जाने के बाद भी जो मैं आज समझता हूँ कि सबसे बड़ी चिंता का विषय है, वो आज तक इस पर कभी रिसर्च नहीं की गई कि जलियांवाला बाग़ में असल में उस दिन जो हुआ था उसके कारण क्या थे। अंत में बातचीत के चलते मैं यही डिमांड एक रखना चाहूँगा कि हमारी सरकारों को और जो इससे जुड़ी हुई कमेटियां हैं, जलियांवाला बाग नरसंहार से जुड़ी हुई कमेटियां हैं, नेशनल ट्रस्ट कमेटी है जो जहाँ जो पीड़ित परिवारों की कमेटी है, उन्हें सबसे पहले यह रिसर्च करनी चाहिए कि वो असल गिनती कितनी थी। क्यों आज भी जब हम बात करते हैं तो सारी बात ज़्यादा मायने नहीं रखती, क्योंकि हम गिनती पर अटक जाते हैं कि असल गिनती कितनी थी, उनकी गिनती, वो कहाँ से आए थे और उनके परिवारों का क्या बना, इस पर रिसर्च जरूर की जानी चाहिए।
सौ साल बाद भी हम उस भयानक दिन के बारे में इतना कुछ नहीं जानते, लेकिन जब आप अमृतसर आते हैं तो यहाँ आज भी आपको उस खौफनाक दिन की झलक दिखाई दे सकती है। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम को जलियांवाला बाग़ कांड ने एक नया मोड़ दे दिया था। वैसे तो तेरह अप्रैल सन उन्नीस सौ उन्नीस हत्याकांड का पर्याय बन चुका है, लेकिन जब परत दर परत चीजें सामने आती हैं तब हमें पता चलता है कि इस घटना के कितने स्तरों पर प्रभाव पड़े थे।